Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग बनाने वाले हैं til papad. तो आज मैं आपको til papad बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगी, जिससे आपका मिक्सचर ठंडा होकर जमने का डर भी नहीं रहेगा और बिल्कुल इसी तरीके का क्रंची til papad बनके तैयार भी होगा। तो चलिए अभी हम लोग इसे बनाना शुरू करते हैं। तो til papad बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक चौथाई कप सफ़ेद तिल। इसी के साथ जितना हमने तिल लिया है उतना ही हमें यहाँ पे चीनी लेना है। तो मैंने यहाँ पे 1/4 cup चीनी लिया है और इसी के साथ हमने यहाँ पे लिया है एक छोटी चम्मच घी। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग तिल को भूनकर तैयार कर लेंगे। इसे भूनते वक्त हमें गैस के फ्लेम को लो ही रखना है, क्योंकि तिल बहुत जल्दी जल जाता है। तो इसीलिए हम लोग इसे लो फ्लेम पे ही भूनेंगे और इसे इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे। ये 2 से 3 मिनट में ही भुनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए, मुझे अभी इसे भूनते हुए 3 मिनट हो चुका है। इसका कलर हल्का सा चेंज हो चुका है और अभी आप देखिए तिल यहाँ पे फूला फूला भी लग रहा है। तो अभी हम लोग इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे, क्योंकि पैन हमारा अभी भी बहुत गर्म है और अगर हम लोग इसे गर्म पैन में तिल को छोड़ देंगे तो तिल जल जाएगा। अच्छा, नेक्स्ट स्टेप में जाने से पहले हम लोग जिसमें til papad को फैलाने वाले हैं उसको अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे, वरना हमारा til papad इसी में ही चिपके रह जाएगा। तो हम लोग बोर्ड और बेलन जिसे हम लोग इसे बेलेंगे दोनों को ही अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेंगे। ग्रीसिंग आपको papad बनाने से पहले ही कर लेना है, क्योंकि बाद में हमारे पास बिल्कुल भी समय नहीं होता है। तो ये मैंने दोनों को ग्रीस कर लिया है। तो चलिए अभी हम लोग नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। तो इस स्टेप को आप थोड़ा ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है और गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे बिल्कुल लो पे रखा है और अभी हम लोग इसमें चीनी डालेंगे। लेकिन जो हमने एक चौथाई कप चीनी लिया था वो सारा चीनी अभी हम इसमें एक बार में नहीं डालेंगे, हम लोग इसे पोर्शंस में डालेंगे। तो मैं अभी इसमें 2 बड़े चम्मच चीनी डाल रही हूँ। चीनी को आप थोड़ा इस तरह से फैला के डालें ताकि वो आसानी से मेल्ट हो जाए और हमें इसे इसी तरह से मेल्ट होने देना है। हमें गैस का फ्लेम को बिल्कुल हाई नहीं करना है, क्योंकि हाई फ्लेम करेंगे तो ये जल जाएगा और ना ही हमें इसे चलाना है, क्योंकि अगर हम लोग इसे चलाएंगे तो चीनी आधा हमारे चम्मच में चिपक जाएगा और फिर उसे निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो हम लोग इसे इसी तरह से चीनी के पिघलने तक पका लेंगे और अगर ज़रूरत पड़े तो हम लोग थोड़ा सा पैन को इस तरह से घुमाएंगे ताकि चीनी अच्छी तरह से पिघल जाए। तो अभी आप देखिए यहाँ पे हमारा चीनी बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुका है और इसमें बहुत ही अच्छा कैरेमल कलर भी आ चुका है। तो अभी हम लोग इसमें डालेंगे हमारा भुना हुआ तिल। तो हमने 2 चम्मच चीनी डाला था, तो इसमें हम लोग 2 चम्मच तिल डालेंगे। तो तिल डालने के बाद अभी हम लोग इसे फटाफट अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स कर लेने के बाद अभी हम लोग गैस के फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे फटाफट हमारे ग्रीस किए हुए बोर्ड पे डालेंगे। तो थोड़ा सा मिक्सचर यहाँ पे मेरे स्पैचुला में चिपक गया है, तो उसे भी मैं निकाल लूँगी।
बोर्ड पे डाल लेने के बाद अभी हमें इसे गर्मा गर्म में ही बेल लेना है, क्योंकि जैसे जैसे ये ठंडा होते जाएगा वैसे वैसे ये जम कर कड़क होते जाएगा। इसीलिए यहाँ पे हमें हमारा हाथ थोड़ा सा जल्दी जल्दी चलाना है और जितना पतला हो सके उतना पतला हमें इसे बेल लेना है। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने इसे थोड़ा थोड़ा पोर्शन में बनाने को क्यों कहा है। देखिए, हम लोग इस पापड़ को दो पार्ट में इसलिए बना रहे हैं क्योंकि अगर हम लोग सारा मिक्सचर एक ही बार में बना देते तो क्या होता कि जब तक हम लोग एक पापड़ बेलते दूसरे पापड़ का मिक्सचर ठंडा होके कड़क हो जाता। और अगर हम लोग सारे मिक्सचर को एक ही बार में बेलना चाहेंगे तो क्योंकि ये ठंडा होके बहुत जल्दी से कड़क हो जाता है, इसलिए हम लोग इसे पापड़ जितना पतला नहीं फैला सकेंगे, ये फिर मोटा ही रह जाएगा। अगर आप दो जन मिलके इसे बना रहे हैं तो आप सारा मिक्सचर एक ही बार में बना लीजिए और दो अलग-अलग बोल में डाल के इसे बेल लीजिए। लेकिन अगर आप अकेले हैं तो आप इसी प्रोसेस से पापड़ बनाइए, जिससे आपका पापड़ बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से फैला लिया है और अभी ये अच्छे से ठंडा होकर सेट भी हो चुका है। तो इसे निकालने के लिए हम लोग एक नाइफ ले लेंगे और नाइफ को हम लोग हल्का हल्का इसके नीचे से चलाएंगे तो पापड़ आसानी से बोर्ड को छोड़ देता है। तो ये देखिए, यहाँ पे हमारा एक til papad बनकर तैयार हो चुका है। तो देखिए, मैंने इसे इतना बेला है, आप इसे और भी पतला बेल सकते हैं। तो सेम प्रोसेस से मैंने यहाँ पे दूसरा til papad बनाकर भी तैयार कर लिया है। तो इस makar sankranti आप लोग मेरे इस til papad की रेसिपी को एक बार घर पे जरूर से ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरा रेसिपी कैसा लगा। साथ ही वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching.